Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम स्कूल के लिए ड्रेस बनाना सिखाएंगे। तो यहाँ पर मैंने कपड़ा लिया है और ये कपड़ा हमारा दो मीटर है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर आगे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे, ठीक है। तो कपड़े को हमें कुछ इस तरह से बिछा देना है और यहाँ पर देखिए मैंने कपड़े को बिछा लिया है। अब हम यहाँ पर शोल्डर की चौड़ाई नापेंगे। तो शोल्डर की चौड़ाई हम यहाँ पर तेरह इंच रखेंगे। तो तेरह को आधा करेंगे तो साढ़े छः इंच पर हमें निशान लगाना है। और यहाँ से आर्मोल की लंबाई नापेंगे। तो आर्मोल की लंबाई हम यहाँ पर सात इंच रखेंगे। तो यहाँ पर निशान लगा देंगे और एक इंच पर हमें आर्मोल की गोलाई कर देना है, ठीक है। और गले की चौड़ाई हम यहाँ पर तीन इंच रखेंगे तो तीन इंच पर निशान लगा देंगे। लंबाई भी हमें तीन इंच रखनी है, ठीक है। तो इस तरह से बॉक्स बनाकर गोलाई करेंगे और यहाँ पर तिरछे में लाइन खींचेंगे। एक इंच पर हमें शोल्डर डाउन करने हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक इंच पर। तो अब हम यहाँ पर सीने की चौड़ाई नापेंगे। सीने की चौड़ाई हमारी सोलह इंच है तो सोलह को आधा करेंगे तो आठ इंच पर निशान लगाएंगे। फिर हम यहाँ पर एक निशान लगाएंगे छः इंच पर कमर के लिए और दूसरा निशान लगाएंगे बारह इंच पर हिप के लिए, ठीक है। कमर की चौड़ाई हमारी चौदह इंच है तो चौदह को आधा करेंगे तो सात इंच पर निशान लगाएंगे। और हिप की चौड़ाई हमारी सोलह इंच है तो सोलह को आधा करेंगे तो आठ इंच पर निशान लगा देंगे और इस तरह से तीनों निशान को मिला देंगे। साइड में हमें दो इंच का मार्जिन लेना है तो यहाँ पर भी निशान लगा देंगे और नीचे से हमें सीधी लाइन खींचनी है, ठीक है। अब हम यहाँ पर सूट की लंबाई नापेंगे। तो सूट की लंबाई हम यहाँ पर तीस इंच रखेंगे और एक इंच का मार्जिन लेंगे, ठीक है। लंबाई अपने हिसाब से भी रख सकती हैं। तो हमने लंबाई तीस इंच रखी है और एक इंच का मार्जिन लिया है। अब हम यहाँ पर इसी निशान के ऊपर कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने आगे वाले पल्ले की कटिंग कर ली है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, पीछे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे। तो कपड़े को हमें फिर से दोबारा से अच्छे से फोल्ड करके बिछाना है। तो हमने कपड़े को बिछा लिया है। अब हम यहाँ पर इसके ऊपर आगे वाले पल्ले को रखेंगे और ऊपर से हमें दो इंच ज़्यादा रखना है, ठीक है, पीछे वाले पल्ले को। तो यहाँ पर निशान लगा देंगे। यहाँ पर भी दो इंच पर निशान लगा देंगे और इस तरह से तिरछे में लाइन खींचेंगे। गले की चौड़ाई हमारी तीन इंच है तो तीन इंच पर निशान लगा देंगे और एक इंच पर गले की गहराई करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर शोल्डर की चौड़ाई हमारी साढ़े छः इंच है तो साढ़े छः इंच पर निशान लगा देंगे। और आर्मोल की गोलाई हम यहाँ पर डेढ़ इंच रखेंगे तो यहाँ पर निशान लगा देंगे। और साइड में हमें बिल्कुल नीचे तक सेम निशान लगा देना है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, कटिंग करेंगे।
तो यहाँ पर मैंने कटिंग कर लिया है। यहाँ पर जो हमने दो इंच का मार्जिन दिया है वो कुछ इस तरह से आगे की तरफ आ जाएगा, ठीक है। तो आगे और पीछे वाले पल्ले की कटिंग हो गई है। अब हम यहाँ पर फिर से आगे वाले पल्ले को लेंगे और इसको कुछ इस तरह से फोल्ड करेंगे और दूसरी तरफ भी फिटिंग वाला निशान लगा देंगे। तो हिप की चौड़ाई हमारी सोलह इंच है तो सोलह इंच पर निशान लगाएंगे और कमर की चौड़ाई हमारी चौदह इंच है तो चौदह इंच पर निशान लगाएंगे। और सीने की चौड़ाई भी हमारी सोलह इंच है तो सोलह इंच पर निशान लगा देंगे और इस तरह से तीनों निशान को मिला देंगे। तो हमने यहाँ पर दूसरी तरफ भी निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर बाजू की कटिंग करेंगे। तो कपड़ा हमारा एक बार फोल्ड है, फिर हम यहाँ पर इसको दोबारा से फोल्ड करेंगे और नीचे से हमें एक या डेढ़ इंच का मार्जिन लेना है तो यहाँ पर निशान लगा देंगे। और यहाँ पर बाजू की मोहरी साढ़े चार इंच रखेंगे तो यहाँ पर निशान लगा देंगे। और यहाँ पर बाजू की लंबाई सोलह इंच रखेंगे, आधा इंच का मार्जिन लेंगे तो साढ़े सोलह इंच पर निशान लगा देंगे। और यहाँ पर हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है तो इस तरह से बाजू की गोलाई करेंगे और बाजू की चौड़ाई आठ इंच रखेंगे तो यहाँ पर निशान लगा देंगे और दोनों निशान को मिला देंगे, ठीक है। तो हमने निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। फिर हम यहाँ पर आगे की साइड हल्की सी गहराई देंगे। ये वाला हिस्सा हमारा आगे की तरफ रहेगा तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, कट लगा देंगे।
तो यहाँ पर मैंने पल्ला लिया है, इसको मैंने फोल्ड करके एक बीच सेंटर पर निशान लगाया है सात इंच पर। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, कटिंग करेंगे, ठीक है। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको सीधा रखेंगे और यहाँ पर हल्का सा कट लगा देंगे। और यहाँ पर मैंने दूसरे कलर की पट्टी ली है तीन इंच चौड़ी, तो इसको तरह से फोल्ड करेंगे और जितना हमने कट लगाया है तो उसको हमें कुछ इस तरह से फोल्ड कर देना है, ठीक है। और फिर सिलाई लगा देंगे। तो हमने बटन वाली पट्टी को सिल लिया है। यहाँ से थोड़ी पट्टी कटिंग करेंगे। सूट को हमें उल्टा ही रखना है, ठीक है। और यहाँ पर मैंने चार इंच चौड़ी पट्टी ली है तो इस पट्टी को उल्टी तरफ से रखेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे।
अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, कट लगा देंगे और इस पट्टी को हमें सीधी तरफ से कुछ इस तरह से फोल्ड कर देना है और फोल्ड करके हमें बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगानी है। तो हमारी काज और बटन वाली पट्टी सिलकर तैयार हो गई है। तो अब हम यहाँ पर शोल्डर से लेंगे। तो पीछे वाले पल्ले की सीधी साइड ऊपर रखेंगे और आगे वाले पल्ले की सीधी साइड नीचे की तरफ रखेंगे और आधा इंच का मार्जिन छोड़ के शोल्डर से लेंगे। तो हमने यहाँ पर शोल्डर को भी सिल लिया है। अब हम यहाँ पर कॉलर से लेंगे। तो पहले हम यहाँ पर कॉलर की लंबाई नापेंगे। तो यहाँ पर कॉलर की लंबाई आ रही है पंद्रह इंच। तो यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग ली है, इसको फोल्ड करेंगे और पंद्रह के आधे हुए साढ़े सात इंच। तो साढ़े सात इंच पर हमें निशान लगाना है। यहाँ पर पट्टी की चौड़ाई एक इंच रखेंगे, यहाँ पर भी निशान लगा देंगे और एक निशान हम बीच में लगा देंगे। ठीक है, तो यहाँ से कटिंग करेंगे। आप चाहे तो बीच में कटिंग कर सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह से कॉलर की कटिंग करी है। तो यहाँ पर मैंने कपड़े पर चिपका लिया है। अब हम यहाँ पर नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। फिर हम यहाँ पर एक दूसरा कपड़ा लेंगे और इसके ऊपर कॉलर को रखेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर इसको अच्छे से सीधा करेंगे और इसमें हमें ऊपर की तरफ कुछ इस तरह से दाब सिलाई लगा देनी है, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए मैंने कॉलर को तैयार कर लिया है। फिर हम यहाँ पर सूट को लेंगे और इसको सीधा रखेंगे। कॉलर को भी हमें सीधा ही रख लेना है, ठीक है। तो इस तरह से रखे हमें सिलाई लगानी है। पूरे गले में हमें कॉलर को सिल लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने दाब सिलाई को भी लगा लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, सूट की फिटिंग करेंगे। तो दोनों पल्ले को बिल्कुल एक बराबर रखेंगे और जहाँ पर हमारा निशान लगा है तो उसी निशान के ऊपर हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक तरफ से सिलाई को लगा लिया है। सेम इसी तरीके से दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो जहाँ पर हमारा कट है वहाँ से हम इसको फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगानी है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, चाक सिलेंगे। तो चाक को भी हमें कुछ इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगानी है, ठीक है। बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पर हमने दोनों तरफ से कुछ इस तरह से चाक को सिल लिया है। इसमें हमें दोनों पल्ले में बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगानी है और फिर बाजू सिलेंगे। तो बाजू सिलने से पहले हम यहाँ पर पट्टी सिलेंगे शोल्डर में। तो यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह की पट्टी ली है, चौड़ाई ढाई इंच है और लंबाई साढ़े पाँच इंच है। तो पहले हम यहाँ पर डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे और इसको फोल्ड करके तिरछे में कटिंग करेंगे। फिर हम यहाँ पर दो पट्टी को लेंगे और कुछ इस तरह से हमें सिलाई लगानी है तीनों तरफ से। तो यहाँ पर मैंने पट्टी को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर कट लगा देंगे और इसको सीधा करेंगे और इसमें दाब सिलाई लगा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने दो पट्टी तैयार करी है कुछ इस तरह की। अब हम यहाँ पर सूट को लेंगे और सूट को मैंने कुछ इस तरह से बीच शोल्डर पर कट लगाया है, ठीक है। तो इसी कट पर हमें इस पट्टी को कुछ इस तरह से रख लेना है और फिर सिलाई लगा देंगे।
इसी तरीके से दूसरे शोल्डर पर भी पट्टी को रखेंगे इस तरह से और फिर सिलाई लगा देंगे। अब हम यहाँ पर बाजू सिलेंगे। तो बाजू को हमें कुछ इस तरह से नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर सूट को लेंगे और इसमें हमें पहले थोड़ी सी सिलाई उधेड़ देनी है बाजू सिलने के लिए। फिर हम यहाँ पर बाजू को लेंगे। बाजू में जो हमारा कट है वो कट हम शोल्डर के बीचों बीच रखेंगे और जो हमारा साइड में कट है तो वो कट हमारा आगे वाले पल्ले पर आना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से नाप के बाजू को सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बाजू को सिल लिया है। सेम इसी तरीके से दूसरी बाजू से लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी बाजू को भी सिल लिया है और इस तरह से जो हमारी ड्रेस है वो सिलकर तैयार हो गई है। देखिए आप लोग देख सकते हैं। इसकी मैंने सलवार भी बनाई है। तो सलवार किस तरह से बनाई है तो इसकी वीडियो हम अलग से बनाएंगे।
तो
उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, इससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोग को सबसे पहले मिल जाएगी।
जिस।
तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.